दोस्तों क्या आप जानते हैं अगर हमारे सरीर में बेटामिन B12 की कमी हो जाती है तो हमें क्या-क्या परिसानिया होती हैं दोस्तों बेटामिन B12 स्वास्त के लिए बहुत जरूरी है ऐसे में अगर सरीर में बेटामिन B12 की कमी हो जाए तो लोगों को स्वास सम्द्री समस्या आजρο बेठा을 का सामना करना पड़ता है इस वीडियो में मैं आपको 6 ऐसे सिम्टम्स बताओंगा जो वीडियो में आगे बताएंगे अगर आपके सरीज में वीडियो में वीडियो की कमी है तो आप उसको कैसे पूरा कर सकते हैं तो वीडियो में लाश्तर बने रहें और जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सस्क्राइब कर लें और बेल आगन दबा दे ताकि कोई भी हल्थ की वीडियो आपसे मिस नहों सके दोस्तो बेटाविन B12 की कमी का जो पहला सिम्टम्स है वो है हाथ पैर में सुन्नुपन जब सरीर में बेटाविन B12 की कमी हो जाती है तो हाथ और पैरों में सुन्नुपन जलन और दर्द की समस्य होने लगती है दूसरा सिम्टम्स है सिर में दर्द होना सरीर में बेटाविन B12 की कमी होने पर लोगों को सिर में दर्द और माय गेन की समस्य होने लगती है तीसरा सिम्टम्स है पाचन संबंदी समस्याँ बेटाविन B2L की कमी होने पर कैई बार लोगों को कबज, गैस, पुल्टी जैसी पाचन संबंदी समस्याँ को सामना करना पड़ता है चोथा सिम्टम्स है तुचा पीली पढ़ना अगर सरीर में बिटाविन B12 की कमी के सिम्टम्स तुचा में दिखाई देते हैं इसकी कमी होने पर लोगों को पीली तुचा की समस्या होती है पांच माजो सिम्टम्स है मुँ में दर्द होना के बार सरीर में बिटाविन B12 की कमी से लोगों को मुह याजीम में दर्द होने की समस्या का सामना करना पड़ता है इससे के बार सूजन और रेश्यस की समस्या भी हो सकती है चटा जो स्प्टम्स है वो है डिप्रेशन का बढ़ना सरीड में बिटावन B-2L की कमी होने पर लोगों को सरीर में कही समस्या होती है इससे तनाव, चिंता और डिप्रेशन जैसी समस्या को बढ़ावा मिलता है दोस्तो अगर आपके सरीर में बेटावन बीटल की कमी है तो आप ड्राइफ रूट्स इसके अलाबा खाने में सेव, केला, टमाटर, मसरूम, पालक, चुकंदर, आलू आदी सामिल जरूर करें और अगर आप बेटावन बीटल की कमी को मेडिसन से पूरा करना चाते हैं तो आप नियोरोबिन फोर्ट टेवलेट का यूज सुबा साम खाना खाने के बाद कर सकते हैं इस टेवलेट का सेवन करने से कुछी दिन में बेटावन बीटल की कमी पूरा हो जाएगी दोस्तों इस वीडियो में मिलते हैं नेक्ट वीडियो में उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंदाई होगी अगर ये वीडियो आपको पसंदाई है तो वीडियो को लाइक से और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा दें ताकि कोई भी हल्थ की वीडियो आपसे मिसना हो सकी और अगर आपको बेटाविन बीटोल की कमी के बारे में कोई और जानकारी चाहिए तो आप हमसे इस्टेग्राम पर आकर बात कर सकते हैं इस्टेग्राम का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा